सभी को नमस्कार। मैं मनोज मिश्रा आपके अपने YouTube चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। 26 सितंबर को आयोजित रीट भर्ती परीक्षा के द्वितीय स्तर में द्वितीय भाषा के रूप में अगर आपने हिंदी का चयन किया था तो उसकी उत्तर तालिका इस वीडियो में बताई जा रही है। आप पता लगा सकते हैं कौन से प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। रीट 26 सितंबर लेवल द्वितीय भाषा सेकंड के रूप में हिंदी होने पर यह वीडियो उपयोगी है। पहला प्रश्न है, निम्न में से स्त्रीलिंग का शब्द कौन सा है? इसमें दो नंबर ममता सही उत्तर होगा। ममता स्त्रीलिंग का शब्द है, बाकी तीनों पुल्लिंग के शब्द हैं। फिर है, संहारक शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो संहारक में एक नंबर सम तो उपसर्ग है, मैं हलंत होना चाहिए, और हारक शब्द सम धन हारक के योग से संहारक बना है, एक नंबर सही उत्तर होगा। फिर है, निम्न में से कौन सा विकल्प जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनने का है? इसमें चार नंबर दासत्व सही उत्तर होगा। इसमें दास शब्द जातिवाचक संज्ञा का शब्द है और फिर उसमें त्व प्रत्यय जुड़ने पर यह भाववाचक संज्ञा का पद बन जाएगा। तो दास से दासत्व जातिवाचक से भाववाचक है। चौसठवां प्रश्न है, बाढ़ के समान दिशाहीन इस वाक्यांश में रेखांकित पद क्या है? यानी बाढ़ क्या है? तो बाढ़ यहाँ संज्ञा पद के रूप में प्रयुक्त हुआ है, जातिवाचक संज्ञा का ये पद है। पैंसठवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द दुर्वह का समानार्थी है? दुर्वह जो सामान्यतः वहन नहीं किया जा सके, तो इसमें समानार्थी होगा एक दो नंबर असह्य, वहन न करने योग्य, और ये असह्य सहन न करने योग्य, दो नंबर सही उत्तर होगा। फिर पद्यांश पर आधारित प्रश्न है, उपर्युक्त कविता का केंद्रीय भाव क्या है? इस कविता में केंद्रीय भाव है स्वातंत्र्य प्रेम, यानी इसमें स्वतंत्रता के ऊपर वर्णन किया गया है, स्वतंत्रता चाही गई है, इसलिए एक नंबर स्वातंत्र्य प्रेम सही होगा। फिर सड़सठ नंबर, कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैदा से, इस पंक्ति में अलंकार कौन सा होगा? यहाँ आप देख सकते हैं क क क न क क वर्ण की ही बार बार आवृत्ति है। शब्द के आरंभ में क वर्ण का बार बार प्रयोग होने से अनुप्रास अलंकार माना जाएगा। दो नंबर सही उत्तर होगा। अड़सठ नंबर है, स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूलें, इसमें स्वर्ण श्रृंखला किसे कहा गया है? तो यहाँ एक नंबर वैभव विलास युक्त गुलामी को सोने की जंजीरों के रूप में बताया गया है, एक नंबर सही उत्तर हुआ।
उनहत्तर नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से तद्भव शब्द कौन सा है? तो इसमें दो नंबर पंछी को सही उत्तर मानना है। पक्षी तत्सम होता है और उसी पक्षी का तद्भव बना है पंछी। सत्तर नंबर क्वेश्चन, निम्न में से असंगत कथन कौन सा है? यहां दो नंबर को सही उत्तर मानना है। असंगत पूछा है कि मिश्र वाक्य में एक से अधिक मुख्य उपवाक्य होते हैं, ये गलत लिखा हुआ है। मिश्र वाक्य में मुख्य उपवाक्य तो एक ही होता है और आश्रित उपवाक्य अनेक हो सकते हैं, तो ये एक से अधिक मुख्य उपवाक्य लिखा है, ये गलत बात हो गई है, इसलिए असंगत दो नंबर हुआ। फिर है वाह कितना सुंदर दृश्य है, इसमें सही उत्तर अर्थ की दृष्टि से वाक्य कैसा होगा? तो वाह विस्मयादि बोधक शब्द है, तो तीन नंबर विस्मयादि बोधक वाक्य ये माना जाएगा। बहत्तर नंबर प्रश्न है, आंखें बिछाना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? आंखें बिछाना या पलक पावड़ी बिछाना, इनका अर्थ होता है प्रेम पूर्वक स्वागत करना, एक नंबर सही उत्तर होगा। फिर एक तो करेला दूसरा नीम चढ़ा, लोकोक्ति का अभिप्राय क्या है? तो इसका सही उत्तर तीन नंबर है, एक से अधिक दोष होना। एक तो करेला पहला दोष तो पहले ही था, फिर दूसरा नीम और चढ़ गया, दूसरा दोष हो गया, तो एकाधिक दोष होना सही अर्थ होगा। फिर पुलिस ने चोर को दंड दिया, वाक्य में प्रयुक्त विभक्ति रूप कौन सा है? यहां पर पुलिस ने ये कर्ता कारक है और चोर को ये कर्म कारक है, तो एक नंबर सही उत्तर होगा कर्ता एवं कर्म। पुलिस ने कर्ता, चोर को कर्म कारक। पचहत्तर नंबर प्रश्न है, धीरे धीरे किस व्याकरणिक कोटि का शब्द है? तो धीरे धीरे क्रिया विशेषण के रूप में प्रयुक्त होता है। मैं धीरे धीरे चलता हूँ, वह धीरे धीरे लिखता है, तो ये चलना लिखना की विशेषता में आता है, तो क्रिया विशेषण माना जाएगा। फिर है हस्तलिखित शब्द में समास कौन सा है? इसमें एक नंबर तत्पुरुष को सही उत्तर मानेंगे, हस्त से लिखित इसका विग्रह होगा और यहाँ तृतीया तत्पुरुष करण तत्पुरुष समास माना जाएगा। तत्पुरुष समास है, तत्पुरुष में करण तत्पुरुष होता है। सतहत्तर नंबर है, किंडरगार्टन शिक्षण पद्धति में प्रयुक्त किंडरगार्टन शब्द का अर्थ क्या है? तो इसमें एक नंबर बच्चों का उद्यान, किंडर बच्चे होते हैं, गार्डन गार्डन बगीचे को कहते हैं, तो किंडरगार्टन का सही अर्थ है बच्चों का उद्यान।
फिर है मौखिक अभिव्यक्ति की दक्षता में सहायक कौन सा है? इसमें दो नंबर वाद विवाद को सही उत्तर मानेंगे। वाद विवाद हम करते हैं तो उसमें ही मौखिक अभिव्यक्ति होती है, इसलिए दो नंबर सही हो गया। फिर है जीवन के आरंभिक दौर में मातृभाषा सीखने का सबसे प्रमुख स्रोत क्या है? तो वो है परिवार। बालक की प्रथम पाठशाला उसका परिवार ही होता है, परिवार ही होती है, इसलिए परिवार से ही हम मातृभाषा सीखते हैं। फिर है निम्नलिखित में से वाचन शिक्षण का उद्देश्य कौन सा है? इसमें तीन नंबर सही उत्तर होगा, प्रत्येक शब्द पर उचित बल देकर पठन शक्ति का विकास करना। हर शब्द के ऊपर बल दिया जाए फिर पठन शक्ति को बढ़ाया जाए, वही वाचन शिक्षण का उद्देश्य है। भाषा प्रयोगशाला शिक्षक के स्थान पर प्रतिस्थापन नहीं है, यह वाक्य कैसा है? तो इसको हम सत्य वाक्य मानेंगे, बिल्कुल सत्य है। भाषा प्रयोगशाला कभी भी शिक्षक का स्थान नहीं ले सकती है, शिक्षक अपने स्थान पर उपयोगी अवश्य होता है। बयासीवां प्रश्न है, पाठ्य वस्तु का बाह्य गुण कौन सा है? इसमें चार नंबर शीर्षक सही उत्तर होगा। अंदर विषय वस्तु, उसकी भाषा, उसकी शैली, ये सभी आंतरिक गुणों में आते हैं, जबकि शीर्षक बाहर ही लिखा हुआ हमें मिल जाता है, तो शीर्षक बाह्य गुण है, बाकी तीनों आंतरिक गुण हैं। निम्नलिखित में से श्रव्य उपकरण कौन सा है? तो तीन नंबर ग्रामोफोन सही उत्तर होगा। ग्रामोफोन सुनने का साधन है, ये श्रव्य उपकरण है, बाकी तीनों दृश्य उपकरण है। चौरासी नंबर है, वस्तुनिष्ठ परीक्षा में सम्मिलित कौन से होते हैं? तो मिलान करने वाले जो प्रश्न है, मिलान पद परीक्षा, ये वस्तुनिष्ठ में आते हैं, बाकी निबंधात्मक प्रश्नों की श्रेणी के रूप हैं। पिचासी नंबर है, विद्यार्थी के लगातार मूल्यांकन हेतु उपयुक्त परीक्षा पद्धति कौन सी है? लगातार मूल्यांकन करना है तो एक नंबर होगा सतत एवं व्यापक मूल्यांकन पद्धति। सतत का अर्थ ही होता है लगातार, इसलिए एक नंबर सही हो जाएगा। फिर है निदान का महत्व नगण्य है। यदि निदान का महत्व, निदान यानी पहले खोज करें उसका महत्व नगण्य हो जाता है, कब? जब हम एक नंबर को सही मानेंगे, उसके अनुसार बच्चों का उपचार नहीं किया जाता। यदि निदान कर लिया लेकिन उसके अनुसार हम उपचार नहीं करते हैं तो फिर वो निदान किसी काम का नहीं होगा। फिर है भाषाई कौशल के निर्धारित पक्षों में कौन सा उपयुक्त नहीं है? भाषाई कौशल चार होते हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। देखना नहीं होता, इसलिए एक नंबर को सही उत्तर मान लेंगे।
फिर है, खेल विधि को प्रचलित करने का श्रेय किसको दिया जाता है? तो सही उत्तर है चार नंबर हेनरी काल्डवेल कुक खेल विधि के प्रतिपादक माने जाते हैं। नवासीवां क्वेश्चन है, मैं कलम से किताब लिखता हूं में कारक भेद कौन सा है? इसमें कलम साधन के रूप में काम में आ रही है, तो यहाँ तीन नंबर करण कारक को सही उत्तर माना जाएगा। वाक्य को देखें तो ये साधन के रूप में ही प्रमुखता है, तो करण कारक को सही उत्तर मान लें। फिर व्याकरण शिक्षण की किस प्रणाली को विकृत रूप में सुग्गा प्रणाली भी कहते हैं? तो सही उत्तर है तीन नंबर पाठ्य पुस्तक प्रणाली को ही सुग्गा प्रणाली के नाम से भी जाना जाता है। इस तरीके से ये यदि आपने भाषा द्वितीय के रूप में हिंदी का चयन किया है सेकंड लेवल में, तो उसके प्रश्नों के सही उत्तर हैं। आप इनसे मिलान करके अपने अंकों का मूल्यांकन कर सकते हैं। धन्यवाद।